सद्गुरु, आप हिंदू मंदिरों को सरकारों के चंगुल से मुक्त करने की बात कर रहे हैं। अगर ऐसा होता है तो मैं समझ सकता हूँ कि मैनेजमेंट कोई भी कर सकता है, पर प्राण प्रतिष्ठित रूप के संपर्क में किसे रहना चाहिए? क्या ये फिर से ब्राह्मणों के पास चला जाएगा? सद्गुरु, क्या मंदिर प्रबंधन का बस यही एक तरीका है?
<laughs> Okay.
मैं कुछ नहीं कह रहा। मैं मैं बस संविधान में जो लिखा है, उसका अनुवाद करने की कोशिश कर रहा हूँ कि कैसे किसी आध्यात्मिक स्थान, या आप अगर इसे धार्मिक स्थान कहना चाहें, इसको कैसे मैनेज और चलाया जाना चाहिए। इस देश के और दुनिया के ज़्यादातर हिस्सों में, लगभग सभी लोकतांत्रिक देशों में, लोगों के पास ये मूलभूत अधिकार है कि वो अपनी आध्यात्मिक और धार्मिक संस्थाओं को अपनी इच्छा के अनुसार चला सकें। जो उनमें जाना चाहते हैं वो वहाँ जाएँगे, जो नहीं जाना चाहते वो नहीं जाएँगे। तो क्या किसी समुदाय को इनमें वापस लौट आना चाहिए? केवल एक ही समुदाय को मंदिर के अंदर होना चाहिए। मुझे लगता है इस मुद्दे का हल तो द्रविड़ आंदोलन के साथ ही हो गया था। समुदायों को उनके पेशे के आधार पर बनाया गया था। अगर आप एक बढ़ई हैं तो आप एक तरह के आचारी हैं। अगर आप सुनार हैं तो दूसरी तरह के।
You're another kind. If you're a you're another kind of.
लुहार हैं तो एक और तरह के। अगर आप एक व्यापारी हैं तो आप एक तरह के वैश्य हैं।
If you're a you're one kind of If you're a agriculturist, you're another kind.
किसान हैं तो दूसरी तरह के।
If you're a militant class,
अगर आप योद्धा हैं तो एक दूसरी श्रेणी में हैं। तो पेशों के आधार पर
communities,
समुदाय बनते चले गए।
it is there was no
ऐसा नहीं था कि एक श्रेणी से दूसरे श्रेणी में लोग नहीं जाते थे।
go. It is over a period of time where
वो जा सकते थे, पर धीरे धीरे दुर्भाग्यवश लोगों ने इन श्रेणियों में अंतर को भेदभाव में बदल दिया और उसे शोषण का एक ज़रिया बना लिया।
people
तो अगर हिंदू मंदिरों को आप कह रहे हैं, अगर मैं कह रहा हूँ कि उन्हें मुक्त होना ही चाहिए।
Hindu temples must be liberated because
Hindu मंदिरों को मुक्त होना ही चाहिए, क्योंकि इसका एक महत्वपूर्ण पहलू यह है कि इनका संबंध कभी भी किसी एक विशेष संप्रदाय से नहीं था, बल्कि किसी एक विशेष गुण से था। देवी मंदिरों को एक तरह से बनाया गया, शिव मंदिरों को दूसरी तरह, कृष्ण के मंदिरों को किसी और तरह से, सारे विष्णु मंदिर किसी और तरह से, ब्रह्मा का और अलग तरह। और देवियों में भी उनके विभिन्न रूपों के मंदिर अलग अलग तरह से बनाए गए। ये सभी ऊर्जाओं के केंद्र थे, जिन्हें अलग अलग तरह के उद्देश्य के लिए बनाया गया था। आपको किस उद्देश्य के लिए जाना है, उस अनुसार आप अपना स्थान चुन सकते थे और इनकी प्रकृति के हिसाब से अलग अलग तरह के लोग अलग अलग प्रकार के मंदिरों को मैनेज करते थे।
और धीरे धीरे मंदिरों के रखरखाव के लिए भक्तों द्वारा सहयोग दिया जाता रहा और मंदिरों की संपत्ति बढ़ने लगी।
Over a period of time, for the maintenance of the temple by devotees constantly,
और जैसे जैसे संपत्ति बढ़ती गई तो कुछ खास समुदायों ने इन पर अपना वर्चस्व बढ़ाना शुरू कर दिया, क्योंकि वहाँ इतनी धन दौलत थी तो स्वाभाविक रूप से कुछ लोगों ने उस पर अपना दबदबा बना लिया।
slowly kind of dominant. There was so much money, so much wealth, so naturally certain
और ब्रिटिश साम्राज्य में आपको यह समझना चाहिए कि हिंदू मंदिरों को ब्रिटिश साम्राज्य द्वारा नहीं, बल्कि इन्हें ईस्ट इंडिया कंपनी नाम के कॉरपोरेट द्वारा छीन लिया गया था।
Well, in the Hindu temple taken over.
एक बिज़नेस ने मंदिरों पर कब्जा कर लिया। आपको लगता है कि एक बिज़नेस को आपके धर्म में इंटरेस्ट था?
Why was you in your religion?
नहीं, क्योंकि उन्होंने देखा कि वहाँ इतनी धन दौलत थी। उन्होंने हर हाल में इसे पाने का फैसला किया। 1840 में,
Because these temples
क्योंकि इन मंदिरों को अंग्रेज़ों द्वारा मैनेज किया जा रहा था तो ईसाई समुदाय ने इसका विरोध किया, इंग्लैंड में भी और यहाँ भी, कि क्रिश्चियन दूसरे धर्म के मंदिर चला रहे हैं और हमें यह बर्दाश्त नहीं है।
resistance rose both back and also India, that Christians and condone
तो उन्होंने मंदिर को वापस देने का फैसला किया। पर तब तक सारा जेवर और सब कुछ लूटा जा चुका था।
By then they all the jewelry, this, that, they
ज़मीन वो इंग्लैंड नहीं ले जा सके। बाकी जो ले जाया जा सकता था, वो सब ले गए। कुछ मंदिर इससे बच गए।
some temples, most temples,
पर ज़्यादातर मंदिरों के पास सोना, हीरे जवाहरात का जो विशाल भंडार था, जो कि लोगों के लगातार सहयोग से इकट्ठा हुआ था, सब चला गया।
only when emergency like
यह आपातकालीन स्थिति जैसे सूखा, अकाल के लिए हुआ करता था, जिसे खर्च करने का निर्णय मंदिरों द्वारा लिया जाता था। खैर, अब ये इतिहास की बात है। तो इन्हें मुक्त करने के बाद
Should the Brahmins come back? Not at all. There was a time uh, where if you had to be in the army, you had to be a Kshatriya. If you have to be in the temple, you had to be a Brahmin.
क्या ब्राह्मणों को वापस आ जाना चाहिए? बिल्कुल नहीं। एक समय था जब सेना में भर्ती होने के लिए आपको क्षत्रिय होना पड़ता था, मंदिर में होने के लिए ब्राह्मण। पर आज आप जानते हैं कि कोई भी भारतीय सेना ज्वाइन कर सकता है, चाहे वो किसी भी जाति, धर्म, समुदाय से हो। तो यही चीज़ मंदिरों के साथ भी होनी चाहिए। बस एक ज़रूरी चीज़ होगी, ट्रेनिंग। तो हम इसके लिए संस्थाएँ खोल सकते हैं जो ट्रेनिंग देंगे। चाहे आप किसी भी धर्म, जाति से हों, आप अपनी सेवाएँ दे सकते हैं। हमें ऐसी संस्थाएँ बनानी होंगी जो लोगों को ट्रेन करें कि एक शिव मंदिर में क्या होना चाहिए, कृष्ण मंदिर में क्या होना चाहिए, विष्णु मंदिरों में क्या होना चाहिए, देवी मंदिरों में क्या होना चाहिए।
So, whoever
जो भी ये प्रक्रियाएँ सीख कर परीक्षा पास कर लेंगे, वो मंदिर चलाएँगे। यहाँ ईशा योग केंद्र में इसके बेहतरीन उदाहरण मौजूद हैं। भैरवी देवी मंदिर की एक कड़ी ट्रेनिंग प्रक्रिया है, क्योंकि इसमें
Because
कई सारे रिवाज और प्रक्रियाएँ हैं।
involved.
केवल महिलाएँ ही इन्हें कर सकती हैं।
Men
पुरुष गर्भगृह से बाहर रहते हैं। वो भीतर नहीं जा सकते क्योंकि इस प्राण प्रतिष्ठा की प्रकृति ही ऐसी है। और यहाँ ध्यानलिंग मंदिर में आधे चंद्रमास इसे पुरुष मैनेज करते हैं
men manage it,
और महीने के अगले भाग में महिलाएँ।
women
पर ये सभी ब्रह्मचारी हैं,
but they're all they're all
भस्म वाले लोग, क्योंकि वो खुद भस्म हैं।
Now there's a
अब काल भैरव मंदिर बन रहा है।
you will
आप देखेंगे कि उसे बिल्कुल अलग ही तरह के लोग मैनेज करेंगे। हाँ, क्योंकि ये बस जीवित लोगों के लिए नहीं बन रहा,
that is
ये मर चुके लोगों का भी ख्याल रखेगा। तो इसे एक अलग ही स्तर की भागीदारी चाहिए, एक अलग स्तर की योग्यता इसे मैनेज करने के लिए।
and even in
और यहाँ जो लोग मंदिरों में आते हैं, देखिए यहाँ हर धर्म, जाति, पंथ के लोग, हर कोई आता है।
religions, caste, creed,
कोई चेक नहीं करता कि कौन क्या है, क्योंकि हमें इसमें इंटरेस्ट नहीं है कि आपके पिता कौन थे।
because we are not
हमें बस इसमें इंटरेस्ट है कि आप कहाँ जाना चाहते हैं। यही लोकतंत्र की बुनियाद है, मैं आपको बता रहा हूँ। लोकतंत्र की बुनियाद यह है कि हमें आपके पूर्वजों में रुचि नहीं है, आप कौन हो, हमें बस इसमें रुचि है। यही लोकतंत्र है और यही आध्यात्म की बुनियाद है।
We don't
हमें इससे मतलब नहीं कि आपके पिता और दादा कौन थे, वो जो भी रहे हों, आप क्या हैं, आप कहाँ जाना चाहते हैं।
was. Whatever.
आध्यात्मिक प्रक्रिया का ध्यान केवल इस पर ही होता है।
So temple,
तो मंदिर पूजा के स्थान नहीं थे। मंदिर ऐसे स्थान नहीं थे जहाँ एक आदमी प्रार्थना कर रहा है और बाकी सब उसके कहे अनुसार चल रहे हैं। ऐसा कभी नहीं था। पुजारी केवल प्रक्रिया को पूरा करवाते थे। वो वहाँ बस चीजों को आसान बनाने के लिए हैं। कभी भी उस जगह पर शासन नहीं जमाते, कभी वहाँ अपना दबदबा नहीं बनाते, कोई उपदेश नहीं देते। वहाँ कोई भी कभी कोई उपदेश या फिलॉसफी या समाज को उकसाने का काम नहीं करते। विश्व के भविष्य के लिए यह बहुत जरूरी है। तो उन्हें बस हिंदू मंदिर मत कहिए, ये सही मायनों में मंदिर हैं जहाँ इंसान खुद को रूपांतरित कर सकते हैं, जहाँ वो खुद को पोषित कर सकते हैं अपने आंतरिक विकास के लिए।
so do not they are where for so right now, I'm saying even
तो अभी मैं कह रहा हूँ कि मस्जिदों और गिरजाघरों और सभी जगहों को ऐसा ही बन जाना चाहिए। मान लीजिए मस्जिद में जो वो करते हैं उसका एक पहलू मुझे पसंद है, तो मैं वहां क्यों नहीं जा सकता? नहीं, अभी सब बटा हुआ है। आप बस यहाँ जा सकते हैं, वो बस वहाँ जा सकते हैं। ये हमारा सौभाग्य है कि हमने यहाँ इस चीज को पूरी तरह बदल दिया है। यहाँ सभी तरह के लोग आते हैं। कई महिलाएं बुर्का पहने हुए, उन्हें ध्यान लिंग पसंद है, वो वहाँ बैठना चाहती हैं। भैरवी में शायद उनके हिसाब से रिवाज प्रक्रियाएं ज्यादा हैं, तो वो बस देखते हुए निकल जाती हैं, पर उन्हें ध्यान लिंग पसंद है तो वो वहाँ आती हैं।
कुछ लोग बस तीर्थ कुंड के लिए आते हैं।
Many come only for the, you know,
आप जानते हैं सूर्य कुंड और चंद्र कुंड? हमें सब स्वीकार्य है।
it is fine with us.
हम किसी को यहाँ जाने के लिए फोर्स नहीं करते।
We don't anybody to go here.
ये एक तरह का है, जिसमें उस तरह की भागीदारी चाहिए।
This is a certain type, this needs involvement. That needs a different kind of Long as a human being is willing to follow basic norms for which it is set up, basic purpose and basic norms which facilitate,
वो अलग तरह का है, जिसमें एक अलग तरह की भागीदारी चाहिए। जब तक कि कोई इस बुनियादी उद्देश्य का अनुसरण करने का इच्छुक है, जिसके लिए इसे बनाया गया है, और उन मानकों को फॉलो करने के लिए तैयार है, जो इस उद्देश्य को पूरा करने के लिए बनाए गए हैं तो किसी भी इंसान को न सिर्फ़ उस जगह, बल्कि गर्भ में भी प्रवेश मिलना चाहिए।
should be allowed not only to enter the place,
कोई कहीं से भी हो
somebody who is born as a whatever nonsense, high class, low, high caste, low class, Hindu, Muslim, uh, Christian, Jew, uh, you know, Sikh, whatever.
तथाकथित बकवास, ये हाई क्लास, लो क्लास, ऊँची जाति, नीची जाति, कोई हिंदू हो, मुस्लिम, ईसाई, यहूदी, सिख, चाहे जो भी हो, अगर वो किसी एक खास आयाम के प्रति आकर्षित हैं और उसके लिए ज़रूरी तैयारी से गुजरने को इच्छुक हैं तो आज उसे एक संस्था के रूप में बनाया जा सकता है।
And if they are willing to steps, today it can be understand what has all been painted negatively as some kind of caste.
आपको यह समझना चाहिए कि जो संस्थाएँ थीं, उन सब पर एक नकारात्मक ढंग से जाति प्रणाली का रंग पोत दिया गया।
Institutions which train
अब वो संस्थाएँ जो लोहारों को ट्रेन करती थीं, लोहार जाति बन गईं। वो एक संस्था है।
it's an institution. Unfortunately,
दुर्भाग्यवश, किसी तरह
the goldsmith people
सुनारों ने यह फैलाना शुरू कर दिया कि सुनार लोहारों से ऊपर हैं, जबकि किसी समाज में आप लोहारों के बिना नहीं रह सकते, सुनारों के बिना आराम से रह सकते हैं।
that goldsmiths superior to blacksmiths, though you cannot live without a blacksmith society, you can goldsmith. Yes. So this superiority, inferiority is something later on.
तो ये ऊंच नीच का बिज़नेस बाद में हुआ, मंदिरों में ऐसा कभी नहीं था। देखिए, मंदिर मतलब ऐसा स्थान जो जीवन के लिए, जो जीवन के एक विशेष आयाम को, जो कि भौतिक प्रकृति की सीमाओं से परे जाने के बारे में है, उसे लोगों के लिए उपलब्ध करा रहा है, लोगों को उस आयाम का अनुभव कराने के लिए।
Never had that. Means it is make which is crossing the boundaries of one's people
अगर आपने भौतिकता की सीमाओं को पार कर लिया तो आपने उन सभी सीमाओं और भेदों को पार कर लिया जो आज दुनिया में बने हुए हैं, जाति, पंथ, लिंग और हर तरह की बकवास के नाम पर।
cross created caste,
हमने, देखिए, इस तरह की चीज़ें कई मंदिरों में हुई हैं कि वो विदेशियों को नहीं आने देते।
See, all these things they don't
देखिए, एक समय था जब भारत में बोर्ड लगे रहते थे, भारतीयों और कुत्तों को यहाँ आने की अनुमति नहीं है।
when in India boards, Indians and dogs are not
तो प्रतिक्रिया में आपने अपने मंदिर में ऐसा लिख दिया कि विदेशियों को अनुमति नहीं है।
reaction, you put this was your little reaction.
ये आपकी एक छोटी प्रतिक्रिया थी। और यह सच भी था कि कुछ लोग बस मंदिर का तिरस्कार करने आते थे।
And also it was true, people came
वो बस ऐसी कई घटनाएँ हुई जहाँ वो अंदर आकर वहाँ थूकना चाहते थे।
they come in, there are any number of incidents, inside and they want to spit in the temple, any number of incidents, knowingly they want to urinate in the
कई ऐसी घटनाएँ हुई जहाँ लोग जानबूझकर मंदिर में पेशाब करना चाहते थे। वो गुलामी का समय था, वो बीत गया। आज अगर कोई जिसका जन्म भारत में नहीं हुआ और वो मंदिर आना चाहता है तो वो इसलिए आ रहा है क्योंकि वो सच में आना चाहते हैं।
Today, born in India, wants because they genuinely want to desecrate it, not to dishonor it.
तिरस्कार या अपमान करने नहीं, वो वाकई आना चाहते हैं क्योंकि वो इसका अनुभव करना चाहते हैं।
They really want to experience it.
तो राष्ट्रीयता, लिंग, जाति, पंथ कुछ भी मायने नहीं रखता, क्योंकि ये एक आयाम है। मंदिर एक आयाम है जहाँ आपका लेन देन उससे होता है जो आपकी भौतिक प्रकृति से परे है, और यह आयाम हर इंसान के लिए खुला है, सिर्फ मैनेजमेंट के लिए नहीं, सिर्फ उपयोग के लिए नहीं, बल्कि गर्भगृह के संपर्क में भी यह आयाम हर किसी के लिए खुला है।
Not only for management, not only for use, also to be in touch with the sanctuary open to everybody. Uh, there were mass here who are African in origin.
यहाँ कई माँ थीं जो अफ्रीका से थीं। आज हर जगह के लोग यहाँ हैं, कुछ अमेरिका से, कुछ भारत से।
Now there are people from all over, some from United States, some from India.
मैं और कई तरह के लोग देखना चाहूंगा, शायद चीन से, जापान से, यहाँ के, वहाँ के, हर तरह के।
I would like to see works everything.
ये जरूरी है, ये जरूरी है, न सिर्फ मंदिर के लिए, ये जरूरी है मानवता के लिए कि बिना किसी भेदभाव के हर कोई उन्नति करने की चाह रख सके, हर कोई उन आयामों को छूने की कोशिश कर सके जो उनकी वर्तमान की सीमाओं से परे हैं। यही वजह है कि क्यों मैं मंदिरों को सरकारी चंगुल से मुक्त करने की बात कर रहा हूं, क्योंकि ये आज भी इतिहास के एक भद्दे हिस्से को पकड़े हुए हैं जो एक समय पर था। समय आ गया है उसे खत्म करने का और एक भव्य भविष्य बनाने का।